Tiny Habits, the Small Changes That Change Everything, BJ Fogg द्वारा लिखी गई है, जिसमें छोटे, प्रबंधनीय कार्यों पर ध्यान केंद्रित करके नए आदतें बनाने और दीर्घकालिक परिवर्तन लाने का एक तरीका प्रस्तुत किया गया है। फॉग, जो एक व्यवहार वैज्ञानिक हैं, इस बात पर जोर देते हैं कि छोटी आदतें समय के साथ महत्वपूर्ण बदलाव ला सकती हैं। मुख्य अवधारणाएं। एक, Fogg behaviour model, B map. यह मॉडल बताता है कि व्यवहार बी तब होता है जब प्रेरणा Motivation एम, क्षमता एबिलिटी ए और प्रॉम्प्ट प्रॉम्प्ट पी एक ही समय पर मिलते हैं। यह फॉर्मूला बताता है कि एक आदत बनाने के लिए पर्याप्त प्रेरणा, उस व्यवहार को करने की क्षमता और उसे ट्रिगर करने के लिए एक संकेत की आवश्यकता होती है। प्रेरणा Motivation यह समय के साथ बदल सकती है, इसलिए केवल प्रेरणा पर निर्भर रहना निरंतर व्यवहार परिवर्तन के लिए अस्थिर है। क्षमता एबिलिटी जितना आसान एक व्यवहार करना होता है, उतना ही संभव होता है कि वह एक आदत बन जाए। प्रॉम्प्ट प्रॉम्प्ट एक विशेष संकेत जो व्यवहार को ट्रिगर करता है। दो, Tiny Habits मेथड। उस आदत का एक छोटा संस्करण शुरू करें जिसे आप विकसित करना चाहते हैं, जैसे सभी दांतों की बजाय केवल एक दांत को फ्लॉस करना। एक संकेत या एंकर मोमेंट पहचानें, जैसे दांत ब्रश करने के बाद। आदत पूरी करने के तुरंत बाद जश्न मनाएं, जो व्यवहार को सुदृढ़ करता है और सकारात्मक भावनाएं उत्पन्न करता है। तीन, जश्न सेलिब्रेशन। फॉग छोटे सफलताओं का जश्न मनाने के महत्व पर जोर देते हैं। यह जश्न एक साधारण इशारे, जैसे मुस्कुराना या अच्छा किया, कहने के रूप में हो सकता है। इससे नई आदत के साथ सकारात्मक संबंध बनते हैं। चार, छोटे बदलावों पर ध्यान केंद्रित करें। विचार यह है कि कुछ इतना छोटा शुरू करें कि यह लगभग हास्यास्पद लगे, यह सुनिश्चित करने के लिए कि इसे सबसे व्यस्त या सबसे चुनौतीपूर्ण दिनों में भी करना आसान हो। समय के साथ ये छोटी आदतें बड़े बदलावों में बदल सकती हैं। पाँच, व्यवहार डिजाइन बिहेवियर डिजाइन। फॉग व्यवहार डिजाइन की अवधारणा प्रस्तुत करते हैं, जिसमें व्यवस्थित रूप से व्यवहारों को अपने जीवन और लक्ष्यों के अनुसार डिजाइन करना शामिल है। इसमें अच्छे व्यवहारों को आसान बनाने और बुरे व्यवहारों को कठिन बनाने के लिए वातावरण का पुनर्निर्माण शामिल है। छह, भावनाओं का महत्व। आदत निर्माण के लिए सकारात्मक भावनाएं महत्वपूर्ण हैं। छोटे विजयों के बारे में अच्छा महसूस करना नए व्यवहारों को स्वचालित बनाने में मदद करता है।
सात, वृद्धि, स्केलिंग अप। एक बार एक छोटी आदत स्थापित हो जाने के बाद इसे बढ़ाया जा सकता है। उदाहरण के लिए, यदि कोई व्यक्ति बाथरूम का उपयोग करने के बाद दो पुशअप से शुरू करता है, तो वह आदत के मजबूत होने के साथ संख्या बढ़ा सकता है। आठ, इच्छाशक्ति की आवश्यकता नहीं उदास स्माइली। फॉग का तर्क है कि आदत निर्माण के लिए इच्छाशक्ति पर निर्भर रहना एक स्थिर रणनीति नहीं है। इसके बजाय छोटे, आसान से करने वाले व्यवहारों को डिजाइन करके लोग इच्छाशक्ति की आवश्यकता को बाईपास कर सकते हैं। नौ, व्यवहार परिवर्तन के तीन दृष्टिकोण। एक, समझ, एपिफनी प्राप्त करें, दुर्लभ और नियंत्रित करना कठिन। अपने वातावरण को बदलें, इसे नए व्यवहारों के अनुकूल बनाएं। छोटे से शुरू करें, छोटे बदलावों पर ध्यान केंद्रित करें जो बढ़ सकते।